Hello friends, I am Rachna, welcome back my YouTube channel. आज हम आपके लिए डिज़ाइनर मोहरी वाली dhoti salwar लेकर आए हैं और इसे बनाने के लिए हमने सवा दो मीटर कपड़ा लिया है। सबसे पहले हम आपको बेल्ट की cutting करना बताएंगे। तो बेल्ट की cutting करने के लिए हमें फैब्रिक को एक बार फोल्ड करना है। तो यहाँ पे मैंने फैब्रिक को एक बार फोल्ड किया है। फैब्रिक को मैंने अर्ज की तरफ से फोल्ड किया है और यहाँ पे हम लेंथ ले रहे हैं। बेल्ट की लेंथ मैं नाइन इंच ले रही हूँ, नौ इंच, और बेल्ट सिलके तैयार हमारी सेवन इंच की होगी। बड़े साइज़ की सलवार में बेल्ट की लेंथ हम नाइन इंच लेते हैं, तो वो सिलके तैयार सेवन इंच की हो जाती है। और यहाँ से आप बेल्ट को कट कर लें। तो यहाँ पे हमने बेल्ट के लिए एक पीस कट कर लिया है और फैब्रिक हमारी एक बार फोल्ड है। अब हम आपको बेल्ट की चौड़ाई बताएंगे। बेल्ट की चौड़ाई कमर मेजरमेंट के अकॉर्डिंग ली जाती है। कमर साइज़ है थर्टी टू इंच और हाफ हुआ सिक्सटीन इंच, क्योंकि फैब्रिक हमारी एक बार फोल्ड है। तो यहाँ पे हम सिक्सटीन इंच पे मार्क करेंगे और इसके बाद सेवन से एट इंच फैब्रिक हम फोल्ड बेल्ट में अधिक ऐड करते हैं। आप हर साइज़ की बेल्ट की cutting इसी तरह से कर सकती हैं। अब वो हमें बची हुई फैब्रिक लेनी है और इस फैब्रिक को हमने ऐसे चौड़ाई में एक बार फोल्ड किया है। ये कपड़े का अर्ज है और ये कपड़े की चौड़ाई है। तो यहाँ पे मैंने फैब्रिक को एक बार चौड़ाई में फोल्ड किया है और अब हम इसे ऐसे तिरछा फोल्ड करेंगे। dhoti salwar के लिए हम फैब्रिक को इस तरह फोल्ड लेयर में फोल्ड करते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसे तिरछा फोल्ड किया है और ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है टू लेयर में बची हुई है, इसे आप कट कर लें। फुल लेयर में फैब्रिक हमें रखनी है। तो यहाँ पे मैंने टू लेयर में जो बची हुई फैब्रिक थी इसे मैंने कट कर लिया है। और जो मैं ड्राफ्टिंग और ये जो ऊपर की एक साइड है ये भी बंद साइड है, तो इस साइड को भी आप कट कर लें ऐसे। तो ये टू पीस हो जाएंगे जो कि फोल्ड हैं। और अब हम यहाँ से ड्राफ्टिंग करना बताएंगे। तो, तो इधर की तरफ से मैं आसन की और मोहरी की ड्राफ्टिंग करूँगी। पहले मुझे यहाँ से लेंथ लेनी है। सात इंच की हमारी बेल्ट तैयार होगी और चौंतीस इंच के ये पीस हम तैयार करेंगे। तो सलवार हमारी इकतालीस इंच की इस तरह से तैयार होगी। तो यहाँ पे जो मैं सलवार की लेंथ ले रही हूँ, पहले मैंने मार्क किया है थर्टी फोर इंच पर, दूसरा मार्क मैंने किया है थर्टी फाइव इंच पर और ये पीस हमारे थर्टी फोर इंच के तैयार होंगे। तो यहाँ पे मैंने लेंथ लिया है इसकी थर्टी फाइव इंच और मैं इधर की तरफ से अब आसन और मोहरी की ड्राफ्टिंग करूँगी। मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने लेंथ इसकी थर्टी फाइव इंच ली है। अब हम मोहरी रखेंगे।
तो मैं डिज़ाइनर मोहरी बनाने जा रही हूँ dhoti salwar की। और यदि आप ये सिंपल मोहरी बनाएं तो इसे इस तरह से आप सीधी ड्रॉ ना करें, ऐसे तिरछी ड्रॉ करें यदि आप सीधी मोहरी बनाना चाहती हैं। और मैं मोहरी डिज़ाइनर बन, मैं मोहरी डिज़ाइनर बनाऊंगी तो इसलिए मैं यहाँ पे ऐसे सीधी लाइन ड्रॉ करूंगी, क्योंकि जब हम ये सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे तो इससे जो मोहरी है वो वी शेप में कट होगी। ध्यान रखें, जब हम सीधी लाइन ऐसे ड्रॉ करेंगे लेंथ लेने के बाद तो ये मोहरी वी शेप में कट होगी, और जब हम तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे तो ये मोहरी सिंपल कट होगी। तो मैं इसे वी शेप में कट कर रही हूँ। मैंने इसलिए लेंथ लेने के बाद ऐसे सीधी लाइन ड्रॉ की है और यहाँ पे मैंने मोहरी कट कर ली है। इसके बाद अब हम आसन की लेंथ रखेंगे। स्टैंडर्ड साइज़ का आसन जो होता है वो 16 इंच का तैयार होता है, 16 इंच का, 7 इंच का हमारा बेल्ट में तैयार होगा। तो यहाँ पे जो हम आसन की लेंथ ले रहे हैं वो हम 10 इंच ले रहे हैं, 10 इंच, और आसन हमारा 9 इंच का होगा। इस तरह से हमारा आसन 7 इंच बेल्ट में और 9 इंच यहाँ पे तैयार होगा। तो 16 इंच का आसन हमारा इस तरह से तैयार होगा। यहाँ पे आसन की चौड़ाई हमने 3 इंच ली है और ऐसे बॉक्स बना के वन एंड हाफ इंच पे हमें आसन की गोलाई करनी है। यदि dhoti salwar आप कम साइज़ की बना रही हैं तो ये चौड़ाई आप टू एंड हाफ इंच, बेबी की बना रही हैं तो ये चौड़ाई आप वन एंड हाफ इंच रखें। तो इस तरह से आप आसन को कट कर लें। तो एक ही तरफ से हमने आसन और मोहरी की ड्राफ्टिंग कर ली है। अब हम cutting कर रहे हैं आसन की। तो जो ये dhoti salwar होती है इसमें 3 कोने होते हैं जब हम इसे तिरछा फोल्ड करते हैं। एक तरफ मोहरी कट होती है, एक तरफ आसन कट होता है, जो तीसरा कोना होता है यहाँ से हम सलवार को डिज़ाइन करते हैं। तो यहाँ पे हम वन एंड हाफ इंच की ऐसे गोलाई करते हुए, अ, cutting कर लेंगे। ऐसे इस तरह से हमें गोलाई करते हुए cutting करनी है। तो यहाँ पे जो ये dhoti salwar है इसके 2 पीस कट हो गए हैं। हम अब आपको रख के दिखाएंगे, फिर हम इसे सिलना भी बताएंगे आपको। सिलने का तरीका हमारा बहुत ही आसान होगा। तो यहाँ पे हमने dhoti salwar के 2 पीस कट कर लिए हैं और ये cutting हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम आपको इसे सिलना बता रहे हैं। तो यहाँ पे हमें बेल्ट लेनी है सबसे पहले, और बेल्ट हमारी एक बार फोल्ड है और एक तरफ खुली तरफ आएगा फ्रंट आसन और बंद साइड की तरफ आएगा बैक आसन। तो बंद साइड की तरफ हमने यहाँ पे मार्क किया है और यहाँ से हम इसे कट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने बैक आसन के लिए cutting कर ली है। फिर हम बेल्ट को एक बार और फोल्ड करेंगे, हाफ इंच फैब्रिक खुली साइड की तरफ यहाँ पे छोड़ देंगे और यहाँ तो यहाँ पे हमने ऐसे मतलब एक कट लगाया है। तो यहाँ पे हमारे सलवार के डिज़ाइन आएंगे और बैक, अ, वन साइड की तरफ बैक आसन और जो ये हमने कट लगाए हैं फोल्ड करके यहाँ पे हमारे सलवार के डिज़ाइन आएंगे। तो अब हम इसे सिंगल करेंगे।
तो इस बेल्ट को हमें ऐसे सिंगल करना है, जो हमने सेंटर पे कट किया है। यहाँ पे हमारा बैक आसन आएगा और साइड के जो कट हैं यहाँ पे हमारे फ्रंट डिज़ाइन आएँगे। और अब हमें सलवार का पीस लेना है। एक ये हमारी सलवार का एक पीस है और एक तरफ आसन है, दूसरी तरफ वो कट है जहाँ से हम सलवार को डिज़ाइन करेंगे। तो इस पीस को हम ऐसे सिंगल करेंगे, ऐसे। इस पीस को हमें सीधी तरफ से रखना है। अब हमें दूसरा पीस लेना है, इसे हम उल्टी तरफ से रखेंगे और आसन पे अब आप सिलाई लगा लें। तो यहाँ पे मैं आसन पर सिलाई लगा रही हूँ। ध्यान रखें जितनी फैब्रिक आपने सिलाई में शुरुआत में रखी है उतनी ही लास्ट तक रखें, इससे फिनिशिंग बहुत अच्छे से आती है। तो यहाँ पे मैंने आसन पर सिलाई लगा ली है। अब हमें बेल्ट लेनी है। तो बेल्ट को हम ऐसे रखेंगे और जो सेंटर का आसन है इसे आप पिनअप कर लें ताकि समझने में आसानी हो। तो बैक आसन को आप पिनअप कर लें। जो सिलाई है वो बैक बेल्ट के सेंटर पे हमने बैक आसन को पिनअप कर लिया है और फ्रंट आसन की तरफ से हम प्लेट्स भरना शुरू करेंगे। तो ऐसे हमें बेल्ट को सीधी तरफ से रखना है। अब फिर हम वो ये आसन वाला पीस रखेंगे इस तरह से उल्टी तरफ से और फिर हम इसमें प्लेट्स भरना शुरू करेंगे। जो हम इसमें प्लेट्स भरेंगे ये हम वन एंड हाफ इंच की ऐसे प्लेट्स भर रहे हैं। ध्यान रखें प्लेट्स के ऊपर प्लेट्स नहीं रखनी है, ये सिंगल ही रहेंगी ऐसे। तो इस तरह से साइड कट तक आपको ऐसे प्लेट्स भरनी है। प्लेट्सों का डायरेक्शन हम मशीन की तरफ कर रहे हैं, देख लीजिए। और ये साइड कट आने वाला है। अभी आप ऐसे प्लेट्स भर के फैब्रिक को कवर करें। तो यहाँ पे हम ये फैब्रिक को कवर कर रहे हैं प्लेट्स भरते हुए और ये हमारा साइड कट भी आ गया है और ये कोना आ गया है जो हम यहाँ पे हम इसमें ऐसे फैब्रिक की छोटी-छोटी प्लेट्स भरेंगे और इस साइड कट पर रखेंगे और सिलाई लगाएंगे। फिर इसके बाद प्लेट्सों का डायरेक्शन हम चेंज करेंगे। अब की बार प्लेट्सों का डायरेक्शन हम अपनी तरफ कर रहे हैं और इसी तरह से आप बैक आसन तक ये प्लेट्स भर लें और फैब्रिक को कवर कर लें। तो इसी तरह से हमें इसमें ऐसे प्लेट्स भरनी है बैक आसन तक और प्लेट्सों का डायरेक्शन हम बैक आसन की तरफ करेंगे। तो ये हमारा बैक आसन है, यहाँ पे हमने प्लेट्सों का डायरेक्शन किया है और इसके बाद प्लेट्सों का डायरेक्शन हम अब चेंज करेंगे। अब की बार प्लेट्सों का डायरेक्शन हम मशीन की तरफ कर रहे हैं और ऐसे ही अब आप डायरेक्शन चेंज करके आ, साइड कट तक प्लेट्स भरें। ध्यान रखें प्लेट्सों का डायरेक्शन मशीन की तरफ है। और फिर ये साइड कट आने वाला है, अभी ये साइड कट आ गया है और ये कोना भी आ गया है। इस कोने की हमें छोटी-छोटी ऐसे प्लेट्स भरनी पड़ेंगी और साइड कट पर हम ऐसे रखेंगे और सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह से हमें सिलाई लगानी है और यहाँ से हम प्लेट्सों का डायरेक्शन चेंज करेंगे। अब की बार प्लेट्सों का डायरेक्शन हम मशीन की तरफ कर रहे हैं। प्लेट्सों की चौड़ाई हम बराबर रख रहे हैं वन एंड हाफ इंच और इसी तरह से अब आप इसमें प्लेट्स भर लें। तो यहाँ पे हमने तो तो यहाँ पे हमने ये प्लेट्स भर ली हैं, देख लीजिए बहुत ही अच्छे से हमने ये प्लेट्स भरी हैं। ऐसे ही हमने दूसरी तरफ भी ये प्लेट्स भरी हैं, दोनों तरफ हमने सेम ऐसे ही प्लेट्स भरी हैं जो कट लगाई थी हमने। अब हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे, ध्यान। और फ्रेंड्स एक सिलाई आप बेल्ट के ऊपर लगा लें सिलाई वाली फैब्रिक को करते हुए, और फिर आप इसे इस तरह से फोल्ड कर लें। फोल्ड करने के बाद अब हमें फ्रंट आसन को सिलना है और यहाँ पे हम one and half inch fabric डोरी वाला हिस्सा बनाने के लिए छोड़ेंगे और फिर हमें ऐसे बैक आसन पर सिलाई लगानी है। इस तरह से आप पूरे बैक आसन को सिल लें। यहाँ पे हमने बैक आसन को सिल लिया है। अब हम डोरी वाला हिस्सा बना रहे हैं। तो जो हमने फैब्रिक छोड़ी है इसे हमें ऐसे फोल्ड करना है और सिलाई लगानी है। ऐसे ही आप दूसरी तरफ भी सिलाई लगा लें। तो यहाँ पे हमने ये सिलाई लगा ली है। अब हम डोरी वाला हिस्सा बना रहे हैं। फैब्रिक को हम एक बार फोल्ड करेंगे, फिर हमें इसे दोबारा से फोल्ड करना है। पहला फोल्ड हाफ इंच पर और दूसरा फोल्ड वन इंच पर। इस तरह से हमें one and half inch fabric को फोल्ड करके सिलाई लगानी है। ऐसे ही आप पूरी बेल्ट को सिल लें। तो यहाँ पे मैंने ये बेल्ट फोल्ड कर ली है और अब हम मोहरी बनाएंगे। तो जो हमने मोहरी कट की थी वो हमने वी शेप में कट की थी। वो वो हमने इसलिए कट की थी ताकि हम इन्हें डिजाइन की बना सकें। तो यहाँ पे हम देखेंगे इसकी गहराई कितनी है वी शेप में, तो ऐसे मार्क कर लें। इसकी जो गहराई है वो है टू एंड हाफ इंच, देख लीजिए ऐसे टू एंड हाफ इंच। और अब हमें बुकरम लेनी है। बुकरम की चौड़ाई हम ऐसे मोहर बुकरम को रखते हुए लेंगे ताकि हमें ध्यान रहे, क्योंकि जो ये ऊपर की तरफ से dhoti salwar की मोहरी की चौड़ाई अधिक होती है तो हम ऊपर की तरफ रखेंगे बुकरम को, ऐसे हमें चौड़ाई लेनी है। टू एंड हाफ इंच की वी शेप की गहराई है और बुकरम की जो हमने लेंथ ली है वो हमने ली है फोर एंड हाफ इंच हमने इसकी लेंथ ली है बुकरम की। और अब हमें फैब्रिक लेनी है और फैब्रिक हम बुकरम से दुगनी रखेंगे और बुकरम को हमें इस तरह से फैब्रिक में रखना है और ऊपर की तरफ आप एक सिलाई लगा लें, क्योंकि जब हम ये मोहरी बनाएं तो फैब्रिक और बुकरम इधर उधर ना हो, तो ऊपर की तरफ आप एक सिलाई लगा लें। यहाँ पे मैंने ये सिलाई लगा ली है और तो यहाँ पे हम ये बुकरम वाली फैब्रिक रखेंगे और इस पीस को हमें ऐसे रखना है और इस कोने पर हम एक कट लगाएंगे हाफ इंच का, क्योंकि हम फैब्रिक को हाफ इंच फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे हमने कट लगा के इसे पिनअप कर दिया है और अब हम इसे फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे हम फैब्रिक को हाफ इंच फोल्ड करेंगे और सिलाई लगाएंगे। ऐसे ही आप दूसरी तरफ भी ये सिलाई लगा लें फैब्रिक को फोल्ड करते हुए। तो यहाँ पे हमने इसमें दूसरी तरफ भी ये सिलाई लगा ली है और फिर हम इसे अपनी तरफ घुमाएंगे और फिर हम थोड़ी दूरी पर दूसरी सिलाई और लगाएंगे। तो इस तरह से आप दूसरी सिलाई लगा लें। फिर इसके बाद फिर फैब्रिक को घुमाएं और फिर आप तीसरी सिलाई लगा लें। इसी तरह से जितनी बुकरम की चौड़ाई है उसी तरह से इसमें आप सिलाई लगा लें। तो यहाँ पे हमने ये मोहरी बना ली है और साइड से हम इसे कट कर लेंगे और ऊपर की तरफ से भी एक्स्ट्रा फैब्रिक को हमें कट करना है ऐसे। तो यहाँ पे जो ये मोहरी है वो हमने बना ली है, देख लीजिए। ऐसे ही आप दूसरी मोहरी को भी बना लें। और यदि आप इस ब्लैक वाली फैब्रिक पर सिलाई लगाना चाहती हैं तो ब्लैक धागे से यहाँ पर भी आप सिलाई लगा सकती हैं। और हमने यहाँ पे दोनों मोहरी एक जैसी बना ली है, बनाना बता दिया था, दूसरी मोहरी हमने बना ली है। अब हम ये लास्ट सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे हम मोहरी सिक्स इंच रखेंगे, सिक्स इंच पे हमें मार्क करना है और ऐसे हमें सिलाई लगानी है हाफ इंच की दूरी पर। इस तरह से आप मोहरी से लेकर आसन तक, आसन से लेकर दूसरी मोहरी तक ये सिलाई लगा लें और dhoti salwar हमारी कंप्लीट हो गई है, देख लीजिए। यदि फ्रेंड्स आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।